नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल यूट्यूब सहेली पूजा में। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान आयरन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स होता है आपके बेबी के डेवलपमेंट के लिए। आयरन के लिए आपको मेडिसिन भी दिए जाते हैं ताकि आपको हीमोग्लोबिन से जुड़ी हुई कोई परेशानी ना हो, आपके शरीर में ब्लड की समस्या ना आए, कम ना हो जाए, ताकि आपके बच्चे में किसी तरीके का विकास में प्रॉब्लम हो। तो आज मैं आपको नेचुरल सोर्सेज बताने वाली हूँ जो हाईली आपको आयरन रिच प्रोडक्ट कौन से होते हैं जो नेचुरल तरीके से आप खा सकती हैं, कंजप्शन बढ़ा सकती हैं, जिसकी वजह से आपको कभी भी during pregnancy पूरे नाइन मंथ आयरन की डेफिशिएंसी की कमी नहीं होगी। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी महिलाओं के लिए देखना जो प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं और जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि सही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहे। आइए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आयरन एक बहुत ही मेन सोर्स होता है प्रेगनेंसी के दौरान। अगर आप नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं तो भी, अगर आप सुंदर बेबी चाहती हैं, गोरा और बिल्कुल स्वस्थ बेबी, तंदुरुस्त बेबी, तो आयरन एक बहुत ही ज़्यादा मेन सोर्स होता है। प्रेगनेंसी के दौरान आयरन का सेवन भरपूर करना चाहिए। आयरन के सेवन से आपके शरीर में कभी भी हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। जिन महिलाओं को हीमोग्लोबिन की समस्या हो जाती है उनको अननेचुरल तरीके से कुछ ट्रीटमेंट दिया जाता है, मेडिकल में कुछ इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, इसके कारण आपकी हीमोग्लोबिन तो ठीक हो जाती है लेकिन उसका इफेक्ट बच्चे के ऊपर पड़ता है और विकास में थोड़ी बहुत कमी हो सकती है। तो हर माँ यही चाहती है कि during pregnancy उनके बेबी को किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम ना हो, खास करके हेल्थ से जुड़ी हुई और उनके विकास को लेकर। तो सबसे पहली बात यह है फ्रेंड्स कि आयरन की भरपूर मात्रा होती है साग सब्जियों में। साग, हरे पत्तेदार सब्जियां जो होती हैं वो आयरन से भरपूर होती हैं, इसलिए आप जरूरी है कि पालक, बथुआ, मेथी, साग, ये सारी जो चीज़ें होती हैं हरे पत्तेदार, उसका भरपूर आनंद लें, ठीक तरीके से पकाएं और साफ सुथरा करके इसका कंजप्शन बढ़ाएं ताकि आयरन की मात्रा आपके शरीर में ऑटोमेटिकली इंक्रीज होने लगे। इसको बनाने के लिए आप हमेशा आयरन वाले ही जो बर्तन होते हैं उसका यूज़ करें। जो लोहे वाली कढ़ाई होती है, इन सारी चीज़ों में क्या होता है, जब आप साग सब्जी बनाती हैं तो बहुत सारे महिलाओं को लगता है कलर चेंज हो जाता है। कलर तब चेंज होता है जब आप बहुत देर इसमें खाना पका के छोड़ देते हैं। आप तुरंत साग सब्जी बनाइए लोहे के कढ़ाई में और तुरंत आप इसको हटा लीजिए, रिमूव कर लीजिए दूसरे बर्तन में और उसके बाद इसको खाइए, बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा, आयरन की कभी कमी नहीं होगी। सेकेंड होता है फ्रेंड्स स्प्राउट। स्प्राउट एक बहुत ही मेन सोर्स होता है मल्टीपल विटामिन्स का, साथ ही साथ मेन आयरन का। तो अगर आप स्प्राउट्स पसंद करती हैं during pregnancy, काफ़ी सारी महिलाओं को अच्छा लगता है क्योंकि स्प्राउट्स में काफ़ी सारे न्यूट्रिशन वैल्यू अधिक है, तो स्प्राउट्स का सेवन जरूर करिए। मॉर्निंग के समय एक कटोरी स्प्राउट्स खाना आपके लिए मस्ट है, इससे आयरन की कमी आपको कभी भी नहीं होगी। थर्ड नंबर पे आता है फ्रूट्स।
अब आपको फ्रूट्स में कौन से फ्रूट्स सबसे ज़्यादा आयरन की डेफिशिएंसी को कंप्लीट कर सकते हैं, तो वो होता है पोमग्रेनेट अनार। अनार में सबसे ज़्यादा आयरन की मात्रा होती है और इससे भी ज़्यादा अगर आप चाहती हैं तो बीट रूट खा सकती हैं। बट फ्रेंड्स, बीट रूट कई सारी महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान पसंद नहीं आता, स्मेल से उल्टी होती है, तो फिर मैं सजेस्ट करूंगी कि एक पोमग्रेनेट डेली खाइए। अगर इसकी जूस भी पियेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, मिलेगा आपको। और अगर आप बीट रूट खाएंगे तो इससे तो बहुत ही जल्दी आयरन की मात्रा आपके शरीर में बढ़ जाएगी दोस्तों। तो अब बात करते हैं नट्स की। अगर आप सूखे मेवे पसंद करती हैं during pregnancy खाना, तो सबसे ज़्यादा लाभकारी होता है आलमंड यानी बादाम। बादाम में बहुत ही अच्छी मात्रा में आपको आयरन मिल जाएगा, लेकिन during pregnancy आपको इसके छिलके को रिमूव करके खाने के लिए बताया जाता है, क्योंकि इससे आपको हेल्थ न्यूट्रिशन वैल्यू और भी ज़्यादा मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स, जो छिलके होते हैं इनमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो इसकी जो वैल्यू होती है आपके शरीर में जाने की विटामिन्स की, उसको कम करता है। इसलिए आप रात को बादाम जो है वो भिगो के रख दीजिए चार पाँच, सुबह इसकी स्किन जो ऊपरी लेयर होती है उसको रिमूव करके और खा लीजिए। और साथ ही साथ एक ग्लास मिल्क का सेवन जरूर करिए, ये बहुत ही अच्छे से आयरन की पूर्ति करेगा। पूरे नाइन मंथ ऑफ प्रेगनेंसी आप ये कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से हेल्दी आपका बेबी भी होगा। और कभी भी आपको नॉर्मल डिलीवरी में भी बहुत सारी महिलाओं को ब्लड की कमी की वजह से सिजेरियन सेक्शन पे जाना पड़ता है, तो ये सारी प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी। और भी काफ़ी सारी टिप्स मैं इस चैनल पे प्रेगनेंसी से रिलेटेड देती रहती हूँ, तो इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी आप फ्रीक्वेंटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर दें। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।